हेलो प्रेंज, कैसे आप लोग, सायद सब लोग अच्छे होंगे आज मैं आप लोगों को एक पेहदरी बिजनेस टीप्स के बाड़े में जानकाने देने वाला थू आप लोग कभी सोचे भी नहीं है, ऐसा बिजनेस तरीका हो भी सकता है तो आज मैं मेरा इस वीडियो में आप लोगों को ओ बिजनेस आइडिया बताने वाला हूँ एक दम कम से कम इंवेस्ट करके आप लोगों ओ बिजनेस कर सकते हैं एक करीब आत्मी के लिए ओ बिजनेस बहुत सक्सेस्फुली बिजनेस हो सकता है दोवाजाग 24 साल में ओ बिजनेस क्या है चलिए हम लोग थोड़ा डीडियल में देख लेता हूँ वीडियो सुरू करने से पहले आप लोगों से एक ही डूपेश आप लोग मेरा इस चैनल को अभी तक भी सेस्क्राइब नहीं किये तो सस्क्राइब करके मेरा इस चैनल के साथ चुरे रहीगे सस्क्राइब करने का मतलब होता है मैं जब भी कोई नया नया वीडियो आप लोगों को दिखाने का कोशिस करूंगा सबसे पहले आप लोगों के पास ही पहुँचेगे और आप लोगों को एना इस वीडियो देखने के बाद थोड़ा भी बहुत अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर करना तो चलिए आज का वीडियो सुरू किया जाए तो दोस्तों जो जानकारी मैं आज आप लोगों को देने वाला हूँ एकडम करीब आदमी के लिए ये बिजनेस है जिन लोग इन्वेश ज़्यादा नहीं कर सकते हैं उन लोग के लिए ये बिजनेस है बिजनेस देखिए सब लोग कर सकते हैं लेकिन मैं खास करके उन भाईबंदे को लिए बतागा हूँ जो भाजोंदू ज्यादातर इंवेश्ट देख कर सकते हैं तो मेरा इस वीडियो को आप लोग फुरा देखते रहेगे जो बिजनेस आइडिया मैं आज आप लोगो दूंगा और बिजनेस मार्केट में आप लोगो देखने को बिनेगा लेकिन उसी बिजनेस के उपर में जो आइडिया आज आप लोगो देने वाला को एडिया अभी तक कोई भी नहीं सोचे होंगे तो क्या है तो देखिए मैं आप लोगो दिखाता हो एजो स्क्रीन में दिखाई दे रहा है एज छंतु बनाने वाला मसीन अभी आप लोग मार्केट में देखते होंगे एक बाइक लेके छंतु का मसीन बाइक का पीछे लगा के गाओ गाओ सेल सेल भूम भूम के छंतु बेज रहे हैं आप लोग माँद आदमी देखे होंगे तो आप लोग सोच रहे हैं मैं क्यूँ इस टॉपिक के बारे में आप लोग को बता रहा हूँ मैं जो आप लोग को चलतु बनने वाला मसीन का बात बता रहा हूँ एक मसीन लेके आप लोग बिजनेस सो कर सकते हैं आपना लगा के आप गाओ गाओ सेड़ सेड़ भूम भूम के छत्तु बेज़ेंगे लेकिन मैं आप लोग को बता रहा हूं इस बिस्नेस को आप लोग कीजिए और भी थोड़ा सा दिवाग लागा कर वो क्या है आप लोगों मैं अभी बताऊंगा आप लोग ये मसिन को खरिदिये खरिद के एक ठेला लगाई ठेला के मद्धम से एविस्नेस कीजिए आप लोग चना को पीस कर जो चत्तु निकलेंगे वो तो आप लोग का सेल होगा ये होगा उसके साथ साथ आप लोग चत्तु का घोल बना के बेचिए आप लोग मसिन लग रहो आप लोग को आत्मी का आखों के सामने आप लोग चरा को पीस कर छत्तु बनाएगे और उसी का घोल बनाकर आप लोग कश्टमोरों को देंगे और इसमें कश्टमोरों को अच्छा लगेगे जह सामने में आखों का सामने मुझको चरा को पीस कर छत्तु बनाकर उसको घो आकर सिथ होगा, इसलिए मैं आप लोग को बनाराओं आप लोग चरा का मशीन तो मार्केट में बहुत देखे हैं, चरा चत्तु बना मशीन, इस मशीन को और थोड़ा सा जुगारों लगा कर यह बिजनेस आप लोग कर सकते हैं, एक साइड में आप लोग चरा को पीश कर चत् खड़े देंगे, और जिसको घोल पीना है, वो घोल पीएगा, तो दोनों काम आप लोग का एकी मशीन से होगा, दिमाग लगाना है, आप लोग दिमाग नहीं लगाते हो, इसलिए आप लोग का कुछ नहीं होता है, आप लोग सुचते हो, एक मशीन लेंगे, हम लोग एक जी करने के लिए तिमाग का जरूरत होता है इसलिए मैं आप को बताता हूं एक सबसें को कर रा है तो तोनों ही आप लोगों का चलेगा, यह पुड़ा मेरा 100% है, आप लोग एक वार करके देखिए, एक ही मशिन लगा कर आप लोग दो काम कर सकते हैं, मेरा इस वीडियो करने का मकसद है, जो भाईबंदु एक छत्तु का मशिन लेके बिजनस कर रहा है, उस भाईबंदु को एक आप लोगों का रेगुलर जो इंकम हो रहा था, वो आप लोगों का दूपना हो सकता है, आप लोगों को एक जानकरी देने के लिए मैं इस वीडियो बनाया हूँ, क्योंकि बहुत भाईबंदु मुझको कॉल किया है, छत्तु का मशिन अभी तो बहुत हो गिया है, मार्के के घोल बना कर भीजेंगे, तो आप लोगों का दूपना होगा, तो दोस्तों मेरा इस वीडियो कैसे लगा, आप लोग कॉमेंट करके मुझको जरूर बताना, आप लोग अच्छा रहिए, सौस्त रहिए, और किसी दलाल और डिलारों का चक्कर में ना पनिए, आप लोग स आपको, मेरा तालाबसे, नामस्ते.